Hi friends, welcome again to my YouTube channel Movie Time. दोस्तों, मिथुन चक्रवर्ती और govinda दोनों ही Bollywood के एक ऐसे लेजेंड कलाकारों में से एक हैं जिनकी अपनी अपनी एक ज़बरदस्त फैन फॉलोइंग है और दोनों ही Bollywood के मोस्ट एक्सपीरियंस्ड और एस्टेब्लिश्ड एक्टर्स में से एक माने जाते हैं। दोनों ही अपने अपने डांसिंग स्टाइल के लिए याद किए जाते हैं। मिथुन और govinda में बहुत सारी बातें ऐसी मौजूद हैं जो कि दोनों को बहुत ही ज़्यादा खास बनाती हैं। हालांकि अगर अचीवमेंट की और फैन फॉलोइंग की बात करी जाए तो इस मामले में mithun govinda से काफ़ी ज़्यादा आगे हैं। मगर इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये है कि ऑडियंस हमेशा से ही mithun और govinda को बहुत ही ज़्यादा पसंद करती चली आई है और लोग हमेशा से ही इन दोनों को एक साथ एक ही फिल्म में सिल्वर स्क्रीन पर देखने की उम्मीद लगाए रहते थे, मगर सिर्फ एक दो फिल्मों को छोड़ करके बाकी इन दोनों को साथ में देखना ऑडियंस को कभी नसीब नहीं हो पाया। हालांकि ऐसा नहीं है कि डायरेक्टर्स ने कभी इन दोनों को साथ में movie बनाने की प्लानिंग नहीं की। सच तो ये है कि इन दोनों को साथ में लेकर के सिर्फ एक बार नहीं बल्कि तीन-तीन बार movie बनाने की प्लानिंग की गई, मगर तीनों ही बार कुछ ऐसा हो गया कि फिल्म बनते बनते रह गई। तो आज की video में मैं आपको उन तीनों फिल्मों के बारे में बताने वाली हूँ जिसमें mithun और govinda एक साथ काम करने वाले थे। तो इस सीरीज में सबसे पहली movie है फिल्म dosti ka takaza। तो दोस्तों ये बात है ईयर 1999 की, जबकि इस फिल्म को अनाउंस किया गया था और इस फिल्म के ढेर सारे पोस्टर्स भी रिलीज किए गए थे। इस फिल्म के डायरेक्टर थे विजय आनंद और बप्पी लाहिरी ने इसमें म्यूजिक दिया था। लेकिन फिर कुछ ही दिनों की शूटिंग के बाद इस movie को किसी अननोन रीजन की वजह से बंद कर दिया गया था। और दोस्तों mithun और govinda के साथ की दूसरी movie जो कि फिर से UNRELEASED कैटेगरी में रह गई थी, इस जबरदस्त फिल्म का नाम था kadardaan और इस फिल्म में mithun, govinda, पद्मिनी कोल्हापुरी, मंदाकिनी जैसे कलाकार मौजूद थे और फिल्म को डायरेक्ट करने वाले थे कंवल शर्मा। और सिर्फ इतना ही नहीं, फिल्म के अनाउंसमेंट के बाद इस फिल्म के भी काफी सारे पोस्टर्स भी रिलीज किए गए थे और फिल्म की शूटिंग भी स्टार्ट हो गई थी, मगर फिर 20 से 30% तक की शूटिंग कंप्लीट हो जाने के बाद ये फिल्म फाइनेंशियल प्रॉब्लम से गुजरने लगी और इस फिल्म को भी बीच में ही रोक दिया गया। और दोस्तों इस सीरीज की तीसरी फिल्म थी यह 1991 में अनाउंस की जाने वाली फिल्म showbiz. इस फिल्म को डायरेक्ट करने वाले थे महेश भट्ट और इस जबरदस्त पावरफुल फिल्म में भी mithun chakraborty और govinda जैसे सुपरस्टार तो साथ में नजर आने ही वाले थे, मगर साथ ही साथ इस फिल्म में संजय दत्त, अमृता सिंह और डिम्पल कपाड़िया जैसे कलाकार भी मौजूद थे। मगर ये फिल्म कभी भी अनाउंसमेंट के बाद शूटिंग फ्लोर तक पहुंच ही नहीं पाई और इस फिल्म को बनाने का आइडिया भी हमेशा हमेशा के लिए ड्रॉप कर दिया गया था। तो इस तरह से गाइस हम सभी ऑडियंस मिथुन और govinda की ये तीनों फिल्में dosti ka takaza, showbiz और kadardaan देखने से हमेशा हमेशा के लिए महरूम रह गए। तो फ्रेंड्स, आप सभी का क्या ख्याल है कि अगर mithun और govinda की ये तीनों फिल्में अपने समय पर बन करके रिलीज होती तो बॉक्स ऑफिस पर ये तहलका मचाती या नहीं? हो सके तो कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजिएगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Thank you very much.